Hello students, welcome back. तो आज का हमारा न्यू टॉपिक है sutra nikhilam बेस। तो जैसे हमने कल स्टडी किया था बेस क्या होता है, सब बेस क्या होता है एंड डेविएशन क्या होता है। तो आज जो इसमें फॉर्म फॉर्मूले में या सूत्र में जो बेस एंड डेविएशन का यूज़ होने वाला है, तो बेस क्या होता है, टेन और टेन टू पावर एन में होगा। ओके, जो भी बेस होगा वो क्या होगा, टेन और टेन टू पावर एन में कंसिडर होगा। Okay, where n is an any whole number. So कोई भी नंबर का हमें जैसे मल्टीप्लिकेशन करना है, इस ऑपरेशन इसमें से हमें मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ओके, यूजिंग sutra nikhilam बेस। तो जैसे दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन करना है, लाइक ट्वेल्व इंटू फोर्टीन, इसका हमें मल्टीप्लिकेशन करना है। तो इसको हमें एक तरीके से इसको अरेंज करना है, लाइक जैसे पहले नंबर्स को लिख लेंगे ट्वेल्व एंड फोर्टीन, देन हम क्या निकालेंगे, इन दोनों का डेविएशन निकालेंगे। और डेविएशन क्या होता है हमने कल डिस्कस किया था, deviation is equals to number minus base, और जब सब बेस वाला पढ़ेंगे तो नंबर माइनस सब बेस हो जाएगा। सो यहाँ पे ट्वेल्व माइनस, यहाँ पे बेस देखो दोनों दोनों नंबर्स का बेस कितना है, दोनों नंबर्स का बेस टेन है, तो यहाँ पे बेस क्या है, टेन है। So twelve minus ten it is plus two and fourteen minus ten it is plus four. Then यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ओके, अब यहाँ पे हम दो पार्ट्स में करेंगे, this is L H S and this is R H S part. So L H S part में हम क्या करेंगे, किसी भी नंबर को दूसरे नंबर के डेविएशन के साथ ऐड करना है, जैसे ट्वेल्व प्लस फोर या fourteen plus two. Okay, so twelve plus four हमने कर दिया, देखो दोनों में सेम आएगा, सिक्सटीन आएगा दोनों time. And R H S side में क्या करना है, हमें डेविएशन का क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है। ओके, सो सिक्सटीन ऑब्लिक एट और this is one six eight. So ऐसे इसका आंसर आ गया। ओके, तो यूजिंग sutra nikhilam बेस से हम मल्टीप्लिकेशन ऐसे करेंगे, जैसे और नंबर्स का हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं, दो नंबर्स और लेते हैं, ninety two and into eighty seven, तो इनका बेस क्या है, हंड्रेड है। ओके, बेस हंड्रेड है, तो पहले नंबर्स को लिख लेते हैं नाइन्टी एट्टी सेवन, देन इनका डेविएशन निकाल लेते हैं। सो नंबर माइनस बेस, तो यहाँ पे डेविएशन कितना हो गया, माइनस zero eight, hundred minus eighty seven हो जाएगा वन थ्री। ओके, उतने डिजिट ही लेने जितने नंबर ऑफ जीरोज यहाँ पे हैं। तो नेक्स्ट स्टेप लाइन ड्रॉ करो, then L H S and R H S two parts हैं। तो एल एच एस पार्ट में क्या करो, किसी भी नंबर को दूसरे के डेविएशन के नंबर के साथ ऐड कर दो। ओके, तो यहाँ पे माइनस का साइन है तो ninety two minus thirty seven, ninety two minus sorry thirteen, and here zero eight into minus thirteen. Okay, so so ये हो गया seventy nine and this is minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, एंड थर्टीन एट जा वन जीरो फोर हो गया। ओके, सो अब यहाँ पे देखो हमें एक ध्यान देने पॉइंट पे ध्यान देना है कि ये जो नंबर है अगर डेविएशन से ज़्यादा आ जाए, सॉरी not deviation, base से ज़्यादा आ जाए, सो जो ये नंबर है ये क्या चला जाएगा, इधर कैरी चला जाएगा। ओके, सेवेंटी नाइन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं zero four, and next step में क्या हो जाएगा, सेवेंटी नाइन प्लस वन कितना हो जाएगा, eighty zero four, eighty zero four, and ये नंबर कितना हो जाएगा, eight double zero four. Okay, so this is the answer. अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, सेवन इंटू एटीन। तो यहाँ पे बेस कितना है दोनों नंबर्स का, टेन है, सेवन यहाँ पे लिख दिया, एटीन यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे कितना आ गया माइनस थ्री, यहाँ पे आ गया plus eight. Okay, seven plus eight कर दिया इधर एल एच एस पार्ट में मैंने, and minus three into eight यहाँ पे कर दिया, तो ये कितना आ जाएगा फिफ्टीन, एंड ये कितना आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर। अब जब कभी भी आर एच एस पार्ट में माइनस आ जाए तो हमें क्या करना है, एल एच एस पार्ट से इधर से बोरो करना है। कितने नंबर्स बोरो करेंगे हम, three. Okay, fifteen minus three, and जो ये थ्री जाएगा इधर क्या होगा, थ्री इंटू बेस हो जाएगा, three into base ten minus twenty four, so it will be twelve and thirty minus twenty four, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व, एंड ये कितना हो जाएगा six. So answer will be one twenty six. अब हम एक एक एग्जांपल और लेते हैं, one double zero seven into one zero one two, इसको भी हम sutra nikhilam बेस से करते हैं। तो यहाँ पे बेस कितना है, थाउजेंड बेस है। So one double zero seven and one zero one two को हमने लिखा, इनके डेविएशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, नंबर माइनस बेस, तो ये कितना हो जाएगा zero zero seven, not seven. Okay, so यहाँ पे इसमें से करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो वन टू। अब एल एच एस पार्ट में क्या करेंगे हम, डेविएशन ऐड कर देंगे एंड इधर क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, सो ये हो गया one zero one nine and twelve seven जा एटी फोर, So zero eight four. So इसका आंसर हो जाएगा one zero one nine zero eight four. Nikhilam base से हम ऐसे किसी भी नंबर का, दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन इजीली कर सकते हैं। बस हमें फाइंड आउट क्या करना है कि उसका बेस क्या है एंड डेविएशन क्या होगा, एंड डेविएशन को लिखना है। जैसे यहाँ पे मैंने जीरो एट फोर ई क्यों लिखा, यहाँ पे एक्चुअली में क्या आता, डबल जीरो एट फोर आता, बट यहाँ पे हमें थ्री डिजिट्स तक ही लिया है because यहाँ पे बेस में कितने नंबर ऑफ जीरोज़ हैं, थ्री नंबर ऑफ जीरोज़ हैं। ओके, सो ऐसे हम किसी भी नंबर का जैसे मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, कोई भी नंबर हो चाहे वो है। ओके, अब हम देखते हैं थ्री डिजिट्स से थ्री नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन यूजिंग sutra nikhilam. ओके, तो यहाँ पे थ्री नंबर्स हैं, जैसे ninety one into ninety three into ninety six, इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना है यूजिंग sutra nikhilam से। सो, हमें इसमें भी क्या देखना है, बेस देखना है। बेस क्या होगा हमारा हंड्रेड, तीनों ही डिजिट्स किसके पास हैं, हंड्रेड के पास हैं। तो सिंपली वैसे इनको लिखना है ninety one, ninety three, ninety six, और इन सब का क्या निकालना है हमें, डेविएशन निकालना है। तो नंबर माइनस बेस, सो यहाँ पे डेविएशन क्या हो गया, minus zero nine, minus zero seven, minus zero four. Okay, so यहाँ पे एक्चुअली में थ्री पार्ट्स होंगे, first part, second part and third part. Okay, so यहाँ पे जो फर्स्ट पार्ट है उसमें तो क्या करना है हमें, any number plus addition of two other numbers deviation. So ninety one minus zero seven minus zero four हम करेंगे। ओके, इन मिडल पार्ट में हम क्या करेंगे, इन टू टू का हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे एंड then उनका एडिशन करेंगे। Okay, so minus zero nine into minus zero seven plus minus zero seven into minus zero four plus minus zero nine into minus zero four and third part में हम क्या करेंगे, इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, minus zero nine into minus zero seven into minus zero four. Okay, so इसका आंसर कितना हो गया, दिस इज एटी। ये कितना हो जाएगा, नाइन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, नाइन सेवन जा sixty three plus twenty eight plus thirty six.
So this number will be minus two fifty two. So ये हो गया eighty and this will be one twenty seven and this will be minus two fifty two. अब देखो यहाँ पे माइनस आ रहा है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बोरो लेंगे। कितने बोरो लेंगे, थ्री बोरो लेंगे। Okay, so eighty one twenty seven minus three and this will be three into hundred. Base कितना है यहाँ पे, हंड्रेड बेस है, तो three hundred minus two fifty two. So ये हो जाएगा eighty minus one twenty four, sorry eighty oblique one twenty four and forty eight. So यहाँ पे ये दो डिजिट्स में, ये दो डिजिट्स में, but this is in three digits and base की, बेस में कितने नंबर ऑफ जीरो हैं, टू जीरोज हैं, तो यहाँ से वन कैरी चला जाएगा। So eighty carry twenty four forty eight. So इसका आंसर क्या हो जाएगा, eight one two four four eight. This will be the final answer. Okay, अब हम एक और एग्जांपल करते हैं थ्री नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन का। तो इसमें भी हम वन जीरो थ्री लिखते हैं, one zero five and one zero six, and इन तीनों का बेस क्या है, हंड्रेड है बेस। तो डेविएशन क्या हो जाएगा, zero three zero five zero six. Okay, all values will be in plus. So यहाँ से थ्री पार्ट्स होगा, तो फर्स्ट पार्ट में क्या होगा, one zero three plus addition of other two deviation zero five plus zero six oblique and two two का मल्टीप्लिकेशन होके सबका प्लस हो जाएगा। So three into five plus zero three into zero five plus zero five into zero six plus zero three into zero six and in third part में क्या हो जाएगा, तीनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। सो ये कितना हो गया, eleven and this is one one four, this is fifteen plus thirty plus eighteen and this is ninety. So one one four, ये कितना हो जाएगा, forty five, fifty three and sixty three, sixty three ninety. So final answer one one four six three nine zero. Okay, तो ऐसे इसका आंसर हो गया। अब हम एक और एग्जांपल लेते हैं, twelve into thirteen into fifteen. तो इसमें बेस कितना है, टेन है बेस। सो ट्वेल्व लिख दिया हमने, यहाँ पे थर्टीन लिख दिया, यहाँ पे हमने फिफ्टीन लिख दिया, सबका डेविएशन लिख लेंगे हम, plus two plus three plus five. So first part में हम क्या करेंगे, कोई भी एक नंबर को लो एंड अदर टू नंबर्स के जो डेविएशन है उनको ऐड कर दो। So plus three and plus five, फिर दो दो का मल्टीप्लिकेशन करो, two into three, three into five plus two into five and two into three into five. So ये हो गया ट्वेंटी, ये six plus fifteen plus ten and this is thirty. So ये ट्वेंटी हो गया ऑब्लिक, ये कितना हो गया twenty five and thirty one and this is thirty. तो यहाँ पे बेस कितना है, टेन है, तो बेस में नंबर ऑफ जीरोज कितने हैं, वन है। तो यहाँ पे भी डिजिट्स कितने हैं करेंगे हम, वन डिजिट्स को लेंगे, बाकी को क्या कर देंगे, कैरी कर देंगे। सो यहाँ पे ट्वेंटी, सो ओनली वन इधर रहेगा एंड थ्री कैरी चला जाएगा एंड यहाँ पे थ्री कैरी चला गया, जीरो आ गया। Okay, so it will be ये थ्री ऐड होके फोर हो जाएगा एंड दिस थ्री ऐड होके ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, twenty three four zero. So this will be the answer. So ऐसे हम किन्हीं भी दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना हो या थ्री नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना हो तो हम बेस से ऐसे सोल्व कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा रिवीजन करते हैं। जैसे कोई भी नंबर हो सेवनटीन इंटू थर्टीन, इसका हमें मल्टीप्लिकेशन करना है फास्ट से फास्ट वे में, तो मैं कौन सा सूत्र यूज करूँगा, यहाँ पे एकाधिक यूज करूँगा, क्योंकि थ्री सेवन कितना होता है, टेन होता है। तो अगर एकाधिक मैंने यूज किया तो इसका आंसर हो जाएगा टू ट्वेंटी वन। ओके, तुम भी ऐसे कर सकते हो। कैसे हुआ ये, वन इंटू वन का एकाधिक oblique seven into three and ये कितना हो जाएगा टू ऑब्लिक ट्वेंटी वन, और इसको क्या लिख दिया हम ट्वेंटी टू ट्वेंटी वन। अब जैसे और नंबर्स का हमें करना हो twenty seven into twenty three, इसका अगर हमें जल्दी से जल्दी आंसर बताना तो कितना हो गया six twenty one. Twenty five into मेरे को ट्वेंटी फाइव करना हो तो कितना हो जाएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। अब और नंबर जैसे thirty seven into thirty three करना हो तो इसका कितना हो जाएगा twelve twenty one. Thirty five into thirty five करना हो तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव। ओके, तो ऐसे हम किसी भी नंबर्स दो नंबर्स का हम मल्टीप्लिकेशन है वो एकाधिकेन से करना है। बस एकाधिकेन में हमें क्या याद रखना है कि जो निखिलम होता है, निखिलम डिजिट्स होती हैं वो क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, और जो चरमम डिजिट्स हम ले रहे हैं उनका सम कितना आना चाहिए, टेन या टेन से पावर एन में आना। हमें कोई और नंबर आ जाए forty seven into forty three, तो इसका कैसे करेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी वन। ओके, अब तो मैं और कोई नंबर दिया हो जैसे फोर्टी फाइव का स्क्वायर निकालना हो तो मैं एकाधिक एकाधिकेन पूर्वेणा है उसको सजेस्ट करूंगा कि तुम एकाधिकेन पूर्वेणा से इसको जल्दी से जल्दी इसका आंसर निकाल सकते हो। कितना हो जाएगा twenty twenty five. Okay, two two thousand twenty five हो गया। अब किसी भी नंबर का अगर जैसे इसके डिजिट में लास्ट में क्या हो फाइव हो तो उसका अगर स्क्वायर निकालना हो तो सूत्र एकाधिकेन यूज कर सकते हैं। ऐसे हम जो <clears throat> Vedic math है उसको हम यूज करेंगे आगे। जैसे हम ऐसे कैलकुलेशन वाले वीडियोस बनाऊंगा जिसमें फास्ट टू फास्ट वे में तुम कैलकुलेशन सीख सकते हो और बहुत ही जल्दी उसका आंसर दे सकते हो। आज की क्लास हम यहीं पे एंड करते हैं, तब तक बाय एंड टेक केयर।